ततकाल न्यूज लाइफ के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन प्रिस कीजिए नमस्कार मैं हूँ सोनिका और आप देखें झाल जुओ कीजिए झाल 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 झाल, जुद नमस्कार और आप दोगर और दोगरे चैनल को सब्सक्राइब का और आप दूरी, में बेल आप कीजिएान हाटे, गुप हमारे ये जुईवल। लेकिन सवाल ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा है वो हमेशा पूरे देश में जो भी सुप्रीम कोर्ट किसी भी मुद्दे पर कहता है वो ले डाउन करता है एक लोग, एक कानून तो आज सुप्रीम कोट ने ये बताया है कि इस तरीके से मामला में हाला कि पहले भी समयदानिक पीट के जज्जमेंट है कि ज़्यादा दखल अदालतों को नहीं देना चाहिए चुनावायों के काम में लेकिन कोविड की स्थीती हर बार नहीं थी उस समय इस समय मामला और सिफ और सिफ कोविड को लेकर था कि वर्चुर रैली कराई जाए ना कि फिजिकल रैली लेकिन सुप्रीम कोट ने छोड़ दिया चुनावायों के उपर क्योंकि सुप्रीम कोट का एक बार फिर ये मानना ह कि चुनाव निश्पक्स तरीके से हो स्वतंत्र तरीके से हो ये केवल और केवल सिर्फ चुनाव आयोग कर सकता है इसलिए चुनाव आयोग को तमाम जिम्मेदारी दे दिये कि वो सुनिश्चित करें किस तरीके से कोईड गाइडलाइन प्रोटोकॉल का भी पालज हो और चुनावायो की सुप्रीम कोट से आज हुई है